पीतेर अविवार यानी 19 मई का दिन पूरे इरान के लिए काफी टेंशन भरा रहा जब खबर आई कि इरान के राजपती इबराहिम राइसी का हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया है जिसके बाद बचावकार युदिस्तर पर शुरू हो गया लेकिन खराब मौसम के चलते हादसे के करीब ठारा घंटे बाद जब रेस्क्यू टीम मौके पर पहुची तो वहां किसी के जिन्दा होने के सबूत नहीं मिले इस खबर से मानो इरान के लोगों पर दुखो का पहार टूट पड़ा हो इस हादसे में राश्पती राइसी समेथ विमान में सवार सभी लोगों की मौत हो गई दावा किया जा रहा है कि अजर्बैजान के घंए और पहाड़ी इलाके में विमान की हार्ड लेंडिंग हुई हेलिकॉप्टर में राश्पती के अलावा विदेश मंत्री हुसेन अमीर अब्दुल्लाहेन इरान के पूर्वी अजर्बैजान प्रांथ के गवर्नर और कई अधिकारी और सुरक्षा कर्मी भी यात्रा कर रहे थे बताते चलें की राश्पी के काफिले में तीन हेलिकॉप्टर थे इन में से दो हेलिकॉप्टर में मंत्री और अधिकारी सवार थे ये दोनों हेलिकॉप्टर सुरक्षित वापस लोटाए इरानी मीडिया का कहना है कि खराब मौसम ही दुरघटना की वजय बना है मौसम के चलते ही बचाव अभियान बुरी तरहा से प्रभावित हुआ और रेस्क्यू अपरेशन की गती काफी धीमी रही जिस हेलिकॉप्टर में इरान के नेता सवार थे वो बेल 212 हेलिकॉप्टर बताय जा रहा है जिसे बेल 212 के नाम से भी जाना जाता है ये 1960 के दशक का हेलिकॉप्टर है इसे अमेरिका की कंपनी बेल टेक्स्टाउन इंक ने बनाया था बेल 212 हेलिकॉप्टर कंपनी के आइकॉनिक मॉडलों में से एक था जो की 15 सीटो वाला था न्यूज एजनसी अलजजीरा की माने तो ये एक मीडियम साइज का दो इंजन वाला हेलिकॉप्टर है इसका इस्तेमाल सिविलियन, कमर्शल और सेना के लिए किया जाता है ये हर तरह के हालातों के लिए अनुकूल है इनमें लोगों को ले जाना, हवाई अगनी शमन, माल धोना और हतियार लाना शामिल है इसमें एक पाइलेट और 14 लोगों के बैठने की जगा होती है इस हेलिकॉप्टर में दो ही ब्लेड होते हैं इसलिए इसे टू ब्लेड हेलिकॉप्टर भी कहा जाता है बेल 2-12 हेलिकॉप्टर पुराने वर्जन के मुकाबले ज्यादा शक्तिशाली और विश्वसनी अमाना जाता है यही वज़े है कि परिवाहन से लेकर सर्च अपरेशन और सैन्ने अभियानों के लिए इसकी डिमांड बढ़ने लगी इन सब खास बातों के बीच बेल 2-12 हेलिकॉप्टर हाथसे का भी शिकार हुआ है साल 1997 में यह हेलिकॉप्टर लुईसियाना के तट पर क्रेश हुआ था इसमें 8 लोगों की मौत हो गई थी साल दोहजार नों में بैल 212 हेलिकॉप्टर कनेडा में क्रेश हुआ था इसमें 17 से 18 लोगों की मौत हुई थी इसके अलावा سाल 2018 में भी ये हेलिकॉप्टर हाथ से का शिकार हुआ था जिसमें 4 लोगों की जान चली गई थी इराणी राजपती के हेलिकॉप्टर क्रेश में जान गवाने के बाद कई सवाल भी उठने शुरू हो गए है जहां एक और इराण अपने डिफेंस सेक्टर में लगातार नई उपलबधियां रच रहा है इरान मिडल इस्ट में नई धुरी के रूप में उबर रहा है उस बीच ऐसी घटनाएं शक का दाएरा बढ़ा रही है बीते साल ही इरान के दूसरे ब्रिगेडियर जनरल यूसुफ कुर्बानी ने कहा था कि इरान की रक्षा शमताओं पर कभी समझोता नहीं किया जा सकता है और ना कभी किया जाएगा इस बीच ऐसी खबर ने इरानियों में हलचल बढ़ा दी है कुर्बानी ने ये तक दावा किया था कि पश्चमी प्रतिबंधों के बावजूद इरान ने उचस्तर की युद्ध तैयारी हासिल कर ली है माना जा रहा है कि इरान इसे महज हादसा न मानते हुए साजिश के तहत भी जाच करेगा वहीं अमेरिकी खूफिया एजंसियों की माने तो अभी ऐसे कोई सबूत नहीं मिले है जिनके आधार पर इसे साजिश कहा जा सके इस पीच कुछ इरानी ये भी सवाल उठा रहे हैं कि कैसे काफिले के दो हेलिकॉप्टर सही सलामत पहुच गए और जिस हेलिकॉप्टर में राइसी सवार थे वो क्रैश हो गया बहराल आने वाले दिनों में सभी आशंकाओं से परदा हट जाएगा